हेलो फ्रेंड्स, आज बात करने वाले KVS Recruitment 2022 के बारे में। ठीक, आप में से बहुत ऐसे लोग होंगे जो कि केवीएस में टीचर बनने का सपना देख रहे होंगे। अब उनका सपना यहाँ पे पूरा हो सकता है। कैसे? तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी नोटिफिकेशन आपकी बहुत ही जल्द रिलीज़ होने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट कितने होंगे इसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। एग्ज़ाम जो होगा वो कब होगा और ऑनलाइन की जो आखिरी तारीख कब तक हो सकती है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या हो सकती है, इन सारे विषय पे आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो केवीएस में टीचर बनने का सपना अगर देख रहे हैं तो इस बार बिल्कुल आपका ये सपना पूरा होने वाला है। ठीक, जैसा कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ होगा कि इसकी नोटिफिकेशन कब तक रिलीज़ होगी, तो इसकी जो नोटिफिकेशन है तेरह जुलाई को रिलीज़ होने वाली है। ठीक है, तेरह जुलाई दो हज़ार बाईस को इसकी जो है नोटिफिकेशन रिलीज़ होने वाली है। अब आप पूछेंगे कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी होगी, तो नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे चौदह हज़ार प्लस की वैकेंसीज होगी। ठीक है, इसके अगर बात करें लास्ट डेट जो होगा ऑनलाइन का वो कब तक होगा, चार अगस्त तक होगा। और एग्ज़ाम कब तक होने की संभावना होगी वो है नवंबर के किसी भी तारीख से एग्ज़ाम शुरू हो सकता है। और ये भर्ती कैसी है, रेगुलर जो है यहाँ पे परमानेंट जो है कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये भर्ती नहीं है, बल्कि परमानेंट टीचर भर्ती प्रक्रिया है ये। अब बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज। मैंने कहा कि यहाँ पे चौदह हज़ार प्लस की वैकेंसीज होगी, जिसमें से अगर मैं बात करूँ PRT का, यहाँ पे जो है कि PRT की जो वैकेंसीज लगभग है यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ बाईस प्लस होने वाली है। वहीं अगर PGT की बात करें तो एक हज़ार नौ सौ बयालीस प्लस वैकेंसीज होने वाली है। टीजी के वहीं TGT की मैं बात करूँ यहाँ पे तीन हज़ार आठ सौ पचास प्लस की वैकेंसीज होने वाली है। वहीं नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए छः हज़ार प्लस होगी, जिसमें कि लाइब्रेरियन के भी आपके यहाँ पे पोस्ट शामिल होंगे। ठीक है, तो जिस जो भी PRT, PGT, TGT और नॉन टीचिंग जैसे कि लाइब्रेरियन की अगर वो तैयारी कर रहे हैं अपने लिए तो बिल्कुल तैयारी करते रहें। अब वैकेंसीज बहुत जल्द आने वाली। आप भी अगर तैयारी करते रहते हैं कंटिन्यू तो कम से कम तैयारी के लिए भी छः मंथ की समय चाहिए। ठीक है, छः मंथ का तैयारी आपको चाहिए ही चाहिए इसकी, अगर इसकी में सिलेक्शन चाहते हैं तो। तो बेहतर है कि बस नोटिफिकेशन आपकी जो रिलीज़ होने वाली तेरह जुलाई से पहले आप तैयारी अभी शुरू कर देंगे, ताकि नवंबर तक में डेफिनेटली आपका जो है कोर्स और सिलेबस सब कंप्लीट हो जाएगा और इसमें आपकी सिलेक्शन पक्के होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आगे बढ़ेंगे कि इसका एग्ज़ाम जो होगा वो कैसा होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एग्ज़ाम अभी तक जो भी हुआ है वो ऑफलाइन हुआ है। ठीक है, अभी तक एग्ज़ाम जो भी हुआ ऑफलाइन हुआ है, इस बार भी ऑफलाइन होने की उम्मीद है। वहीं बात करते हैं इंटरव्यू होता है, बिल्कुल रिटर्न प्लस इंटरव्यू होता है। इसमें ध्यान रखिए रिटर्न प्लस इंटरव्यू पर मेरिट लिस्ट, मेरिट लिस्ट जो है बनते हैं, जिसमें कि PRT हो गए, PGT हो गए और TGT हो गए, है ना। PRT, PGT और TGT हो गए। क्या इसमें निगेटिव मार्किंग होता है? तो नहीं, आ, नहीं होता। ठीक है, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज आपने जान लिया। एग्जाम ऑफलाइन मोड में होगा, इंटरव्यू होते हैं रिटर्न प्लस इंटरव्यू। ठीक है, रिटर्न प्लस इंटरव्यू से आपका क्या बनेगा, आपका मेरिट बनेगा। ठीक है, मेरिट इसी से बनेगा।
ध्यान रखिएगा। तो PGT, TGT, PRT सभी में क्या है आपके यहाँ पे इंटरव्यू है, ठीक है। और समय कितना होगा, ढाई घंटे का समय मिलता है, डेढ़ सौ मिनट जो होंगे समय मिलेंगे, ढाई घंटा डेढ़ सौ मिनट, ठीक है, डेढ़ सौ क्वेश्चन के होंगे। और यहाँ पे P R T C C TET paper one और T G T C TET paper two, ठीक है। और सी टी सी टेट अगर PGT की मैं बात करूँ तो ये इसमें नेसेसरी नहीं है, ठीक है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे बात करेंगे कि अब इसके बाद क्या बात होगा कि इसका जो है सिलेबस क्या होगा, इंपॉर्टेंट चीज़ सिलेबस क्या होगा, एज कितने होंगे, ठीक है। तो एज की मैं बात करूँ यहाँ पे, तो देख लीजिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एज की मैं बात कर लूँ, ठीक है। तो P R T P R T में कितने एज होंगे, जो होंगे मैक्सिमम थर्टी ईयर्स होंगे। PGT की मैं बात करूँ, ठीक है, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर T G T T G T T G T में थर्टी फाइव ईयर्स होंगे मैक्सिमम एज। और अगर मैं बात करूँ PGT तो PGT में होंगे फोर्टी ईयर्स, ठीक है। बाकी आपको ओबीसी के लिए जो है तीन साल की छूट, एस सी एस टी के लिए पाँच साल की छूट। और अगर मैं बात करूँ फीमेल कैटेगरी, ठीक है, फीमेल कैटेगरी के लिए इसमें इसमें प्लस टेन ईयर्स और ऐड कर लीजिए, ठीक है, तो उनको दस साल की और भी छूट मिलेगी, ठीक है। तो PRT में कुल मिलाकर महिलाओं के लिए चालीस साल, TGT में पैंतालीस साल और PGT में फिफ्टी ईयर्स उनको यहाँ पे एज इसमें मैक्सिमम होंगे, ठीक है। तो अब आगे डिटेल्स से जानेंगे, जिसमें कि प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बारे में भी बात करेंगे, इसके सिलेबस के बारे में बात करेंगे, सारे डिटेल्स आगे देखते हैं। चलिए, बीएड की डिग्री है, ठीक है, बीएड की डिग्री है और सीटेट पेपर वन है तो PRT के लिए आप एलिजिबल हैं, ठीक, PRT के लिए एलिजिबल है, है ना। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आते हैं, ये हो गया PRT के लिए। इसके बाद आते हैं कि बीसीए, बीसीए अगर मैं बात करूँ, बीसीए और पोस्ट ग्रेजुएट होने चाहिए इन द सेम सब्जेक्ट, ठीक है, इन द सेम सब्जेक्ट तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एमएससी कंप्यूटर साइंस वाले आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, एमसीए वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, बीई या बीटेक वाले कोई भी स्ट्रीम से हो और साथ में साथ और साथ ही साथ पीजी पीजी इन कंप्यूटर होगा तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ग्रेजुएट 50% बीएड और सीटेट पेपर टू TGT वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ये अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे प्राइमरी टीचर की मैं बात कर रहा था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बात हो रही थी कि आपके पास कौन सा कौन कौन सी डिग्री होनी चाहिए, तो कौन कौन, यहाँ तो PRT के बारे में हो गया, तो PRT के बारे में और भी जानिएगा, प्राइमरी टीचर का होता है, ठीक है। प्राइमरी टीचर में भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा दो तरह के टीचर, एक तो प्राइमरी टीचर हो गए और एक प्राइमरी टीचर म्यूजिक वाले हो गए, ठीक है। तो मैंने क्या बताया यहाँ पे समझिएगा, दो तीन बातें यहाँ पे, तो ग्रेजुएट फिफ्टी परसेंट तो होने चाहिए, कर सकते हैं, या फिर एक और कंडीशन है यहाँ पे, senior secondary with at least fifty percent marks and two years diploma in elementary education.
ठीक है, ये होने चाहिए। या नहीं तो सुनिएगा, PRT वाले सुनिएगा ध्यान से, PRT वाले के लिए पहला कंडीशन, पहली शर्त क्या है यहाँ पे सुनिएगा, senior secondary with at least 50% marks and 2 years diploma in elementary education, या फिर senior secondary with at least 50% marks and and 4 year bachelor of elementary education, यानी कि BLEd, ठीक है। तो यहाँ पे PRT वाले के लिए क्या होगा, यहाँ पे BLEd का डिग्री उन्होंने कर रखा है, ठीक है, अर्थात BLEd वो अप्लाई करेंगे। फिर senior secondary with at least 50% marks and 2 years diploma in education, यानी कि स्पेशल एजुकेशन वाली इसमें प्राइमरी टीचर में ठीक है एलिजिबल है। हालांकि मैं इसकी पीडीएफ में दिखा देता हूँ, चलिए उसको पीडीएफ में दिखा दूंगा, सबसे बेस्ट रहेगा। तो ओवरऑल यहाँ पे हो गया TGT तक हो गया, बी और ये वाला हो गया है ना। चलिए बी और बी टेक कंप्यूटर साइंस या IT with 50% marks, bachelor degree in music, ठीक है, बैचलर डिग्री इन म्यूजिक किसके लिए, PRT म्यूजिक के लिए, master degree with 50% marks plus B Ed और सी टेट इसमें आपको नेसेसरी नहीं है। देखिए C TET paper one, C TET paper one किसके लिए है, तो 1 से 5 फिफ्थ क्लास के लिए PRT वाले के लिए, C TET paper 2 6 to 8 TGT वाले। और इसमें डिजायरेबल जो होते हैं आपके कंप्यूटर नॉलेज आपको आने चाहिए थोड़े बहुत। देखिए इसके अगर मैं बात करूँ सिलेबस, PRT की जो सिलेबस होती है क्या होती है, यहाँ पे कुल 150 मार्क्स का होता है, जिसमें कि 70 मार्क्स जो होंगे कॉमन सब्जेक्ट के होंगे, जिसमें pedagogy, reasoning, English, Hindi, computer होंगे। और स्पेसिफिक सब्जेक्ट जो 80 मार्क्स के होंगे, इंग्लिश 20 मार्क्स, हिंदी 20, EVS 20, math 20। PGT की मैं बात करता हूँ यहाँ पे reasoning 40 marks, GK current affairs 40 marks, teaching pedagogy 40 marks, English plus Hindi 30 marks, ठीक है। चलिए TGT एग्जाम पैटर्न के मैं बात करता हूँ, यहाँ पे पेपर 1 पेपर 2 होते हैं, जिसमें कि जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी 10-10 मार्क्स के होते हैं। करंट अफेयर्स आपके 40 मार्क्स, करंट जीके जो होते हैं, जीके और करंट अफेयर्स 40 मार्क्स, रीजनिंग 40 मार्क्स, कंप्यूटर 10 मार्क्स, पेडागोगी 40 मार्क्स, कुल 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के बारे में बात कर रहा था कि PRT वाले के लिए, ठीक है, PRT वाले के लिए एलिजिबिलिटी की मैं बात कर रहा था, उसका यहाँ पे मैं पीडीएफ जो है प्रीवियस ईयर का, वो प्रीवियस ईयर का जो नोटिफिकेशन उसमें मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे हम दिखाएंगे आपको प्रीवियस ईयर का नोटिफिकेशन। देखिए यहाँ पे मैं बात कर रहा था कि प्राइमरी टीचर, प्राइमरी टीचर के लिए जो एज लिमिट होता है, अपर एज लिमिट है, वो 30 ईयर्स होता है, ठीक है। इसमें भी आपको जो छूट मिलेगी, ठीक है, एस एस जो यहाँ पे आपको छूट मिलने वाली है उसमें आपको दिखा दूँगा कि एलिजिबिलिटी क्या होती है, एज रिलैक्सेशन में क्या होता है। देखिए यहाँ पे एज रिलैक्सेशन में ध्यान रखिएगा, जो होगा ओबीसी वाले के लिए तो पता है 3 साल छूट मिलती है, और शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब मीन्स कि एस सी एस टी वाले के लिए 5 ईयर्स की छूट मिलती है। तो इसमें आपको मैक्सिमम एज कितना हो जाएगा, 33 ईयर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ओबीसी वाले। फिर यहाँ पे आपको पाँच इसमें और ऐड कर ले, पैंतीस साल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो वुमेन कैटेगरी है ना, देखिए वुमेन के लिए यहाँ पे स्पेशली मैं वुमेन के लिए मैं बता रहा हूँ, वुमेन के लिए आपको यहाँ पे दस साल का, ठीक है, all category women all category दस साल का इसमें छूट मिलता है। तो तीस प्लस दस कितने हो गए, फोर्टी ईयर्स, ठीक है। तो वुमेन के लिए फोर्टी ईयर्स, वुमेन के लिए फोर्टी ईयर्स है। बाकी जो मेल कैंडिडेट उनके लिए तैंतीस जो होगा, किसके लिए, एससी नहीं सॉरी ओबीसी, यहाँ पे ना ओबीसी, और पैंतीस होगा एससी और एसटी के लिए, ठीक है। इतनी बात आप ध्यान रखिएगा। वुमेन कैटेगरी में बहुत अच्छा है यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पे क्या क्या बात जो मैं कहा कह रहा था वहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके पास कितने हैं, एक दो तीन चार, यहाँ पे चार आपके पास, चार आपके यहाँ पे कंडीशन रखे गए क्या क्या, senior secondary with at least fifty percent marks and two years diploma in elementary education. फिर आपका senior secondary with at least fifty percent marks and four years bachelor of elementary education, senior secondary with at least fifty percent marks and two years diploma in education. यहाँ पे देखिए स्पेशल यहाँ पे मेंशन किया, स्पेशल एजुकेशन वाले भी है ना, स्पेशल एजुकेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं जिनका ग्रेजुएशन है fifty percent marks and bachelor of education यानी कि बी एड। देखिए ग्रेजुएशन पचास परसेंट होना चाहिए और बी एड की डिग्री होगी, वो अप्लाई कर सकते हैं, है ना, वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ये हो गया। तो PRT वाले के लिए यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटी है, मीन्स कि ओबीसी है तो तैंतीस साल, ठीक है, मैक्सिमम। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं कि दूसरा क्या कहा गया कि दूसरा दूसरी बात यहाँ पे पॉइंट इन्होंने कहा है, कंडीशन ये बताया है कि आपको और क्या होनी चाहिए। यहाँ पे कहा है कि क्वालिफाई है ना, क्वालिफाई जो होने चाहिए सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि C TET conducted by government of India, C TET आप क्वालिफाई होने चाहिए, सी टेट जिसके बारे में मैंने जिक्र किया भी था। Proficiency to teach through English और हिंदी मीडियम, ठीक है, ये तो पहले से आपको पता है। चलिए इसके बाद प्राइमरी टीचर जो म्यूजिक वाले के लिए क्या यहाँ पे कंडीशन रखा गया कि senior secondary school certificate, senior secondary school certificate with fifty percent marks नहीं है, कोई बात नहीं। इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट विथ फिफ्टी परसेंट marks नहीं है, चलिए कोई बात नहीं। दूसरा और देखते हैं, इट्स या तो इसके इक्विवेलेंट और और बैचलर डिग्री इन म्यूजिक या फिर इक्विवेलेंट फॉर्म है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे जिनका अगर सीनियर सेकेंडरी फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, ठीक है, और बैचलर की डिग्री है, वो प्राइमरी टीचर म्यूजिक के लिए जा सकते हैं, ठीक। चलिए यहाँ पे और क्या, यहाँ पे एक इन्होंने मेंशन भी किया है, ठीक है, for the post of primary teacher music the candidate who who obtain diploma in music are not eligible to apply.
ठीक है। PRT म्यूजिक वाले ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके पास डिप्लोमा डिग्री है तो नहीं। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन बहुत ज़रूरी है। देखिए ये वाला जो है ना पॉइंट आप ध्यान रखिए, ये वाला point all women all women category के लिए इनको 10 साल की छूट यहाँ पे मिल रही है, सिर्फ पोस्ट जो प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल को छोड़कर, ठीक है। बाकी 5 साल और 3 साल ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद हम आते हैं, इसके बाद क्या ज़रा देखते हैं, ठीक है। इसके बाद जो हम बात करेंगे और यहाँ तक आगे हुए मोड ऑफ सिलेक्शन तो पहले से पता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जितने भी सिलेबस के बारे में यहाँ जो जिक्र किया गया था, जो मैंने ऑलरेडी मेंशन लिख कर मैंने मेंशन किया था, है ना, उसी का यहाँ पे सिलेबस दिखाया गया है। चलिए सिलेबस यहाँ पे देख सकते हैं PGT वाले टीचर वाले के लिए, है ना, जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर है, एक बार फिर से सिलेबस आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक है। और हाँ, इंटरव्यू इंटरव्यू कितना मार्क्स का होता है यहाँ पे देख लीजिएगा, साठ मार्क्स का इंटरव्यू होता है, ठीक है। साठ मार्क्स का मार्क्स का क्या होता है, इंटरव्यू होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए तो यहाँ पे general English part one part two का देख लीजिए क्या क्या यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। साठ मार्क्स का इसमें इंटरव्यू मिलेगा, ठीक है। ये साठ मार्क्स का यहाँ पे कहाँ गया, चलिए अच्छा ये तो प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल का था, ठीक। अब इसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हो गया था, TGT ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, जिसका मैंने अभी बात कर, कर ही रहे थे कि पार्ट वन पार्ट टू में क्या क्या होता है क्वेश्चन, आप लोग देख लीजिए यहाँ पे टोटल क्या है। अच्छा साठ मार्क्स का इसमें भी इंटरव्यू है, ठीक। और अगर मैं बात करूँ ट्रेंड ग्रेजुएट जो टीचर है TGT वाले के लिए, ये रहा इनका सिलेबस, ठीक है। कुछ सिलेबस में बदलाव हुआ था तो उसका जो मीन्स कि जो भी अगर सिलेबस का बदलाव होगा उसके बारे में जिक्र मैं करूँगा ही आने वाले समय वीडियो में, ठीक है। और लाइब्रेरियन वाले देख लीजिए, अगर लाइब्रेरियन का जो पोस्ट निकलता है इसमें देख लीजिए टोटल जो होते हैं question paper, total number of question क्या क्या होते हैं, इन सारे चीज़ को यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। जिसमें कि यहाँ पे भी लाइब्रेरियन वाले के लिए भी इंटरव्यू मेंशन है, ठीक है। तो सिलेबस थोड़ा बदले थे ना, डेढ़ सौ वाले पेपर हो गए थे, ये पहले जो था दो हज़ार अठारह में जगह वहाँ पे सौ क्वेश्चन की यहाँ पे जिक्र थी। प्राइमरी टीचर में देख लीजिएगा, यहाँ पे प्राइमरी टीचर की अगर मैं बात करूँ टोटल यहाँ पे देख लीजिए, पहले सौ क्वेश्चन क्या आते थे, नहीं यहाँ पे डेढ़ सौ मार्क्स यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। यहाँ पे भी डेढ़ सौ मार्क्स मेंशन है, आप देख लीजिएगा, इसमें भी मेंशन था ना, हाँ लाइब्रेरी में भी डेढ़ सौ मार्क्स है, नहीं दो हज़ार अठारह वाले में भी सब में डेढ़ सौ मार्क्स है, TGT में भी डेढ़ सौ मार्क्स है, ठीक है, सभी में डेढ़ सौ मार्क्स है, ध्यान रखिएगा डेढ़ सौ मार्क्स सभी में है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में भी अगर मैं बात करूँ PRT में भी डेढ़ सौ मार्क्स, मीन्स कि तब भी डेढ़ सौ मार्क्स है, अभी इस बार भी डेढ़ सौ मार्क्स का ही पेपर होगा। तो हमने प्राइमरी टीचर की बात हो गई, और किसकी बात होगी, हाँ म्यूज़िक वाले के लिए देख लीजिएगा यहाँ पे है। और how to apply, तो भाई इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे जाकर करना होता है। और क्या देख लें यहाँ पे जो फीस वगैरह है यहाँ पे, जो कि अब नया जो आएगा रिक्वायरमेंट्स में देखेंगे क्या फीस की बात की गई है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे कुछ छोटे से जो जानकारी थी आप तक तो देना था। I hope कि यहाँ पे वीडियो आपको अच्छे लगे, चीज़ें समझ में आए होंगे, ठीक है। तो बस इंतज़ार कीजिए इस महीने के बाद, ठीक है, कभी भी इसकी जो है नोटिफिकेशन आपको देखने को बन सकता है।
अगर कोई क्यूरी, कोई डाउट है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो मैं आप अभी मैं क्या बताया यहाँ पे जो टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, ठीक है, और कब तक नोटिफिकेशन आ सकता है, इसके यहाँ पे सिलेबस के बारे में मैं बात किया, यहाँ पे जो है इसके जो एग्जाम पैटर्न के बारे में बात किया, पर्टिकुलर सभी, ठीक है। मैं बात करूँ यहाँ पे पर्टिकुलर अगर मैं कहूँ तो पर्टिकुलर सब पर मैं वीडियो बना कर लेके आऊँगा, चाहे आपका PRT हो, चाहे पी आर TGT हो, लाइब्रेरियन हो, सभी पे एक पर्टिकुलर मैं वीडियो लेकर आऊँगा। सीटेट किन के लिए ज़रूरी नहीं ज़रूरी है पर्टिकुलर, ठीक है। चाहे अगर PGT की बात करूँ, PRT की बात करूँ, TGT की बात करूँ, लाइब्रेरियन की बात करूँ, ठीक है, प्राइमरी टीचर म्यूजिक वाले की बात करूँ, कंप्यूटर साइंस वाले की भी बात करूँ, ठीक है, इसमें कंप्यूटर साइंस वाले के, के लिए भी मौके हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। I hope कि चीज़ें आपको समझ में आए। चलिए, thank you very much.
ये PGT की, ठीक है, PGT की यहाँ पे बात हो रही है, PGT की क्या कट ऑफ गया था उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखिए हिंदी की बात करें, हिंदी में जनरल का कितना गया था भाई, 105 गया था। इंग्लिश की बात करें, ठीक है, अभी सिर्फ जनरल की बात हो रहा है, वो 100 गया था। फिजिक्स का देखें 74 गया था। ये कितने में है भाई, यहाँ पे नोट कर लीजिए, आउट ऑफ 150 में, ठीक है, 150 में, ध्यान रखिएगा 150 में है, ठीक है। केमिस्ट्री की बात करें तो 97, मैथ की बात करें तो 89, बायोलॉजी की बात करें 104, हिस्ट्री की बात करें 92, ज्योग्राफी का है 106, इकोनॉमिक्स का 87, कॉमर्स का 100, कंप्यूटर साइंस का 103, TGT P and H E का 80, TGT A and E का 111 और TGT WET का 106। बाकी ओबीसी वाले आप यहाँ देख सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट भी इसे ले सकते हैं, ठीक है। एससी वाले भी यहाँ पे देख सकते हैं, S T O H V H, ठीक है, एच एच और बाकी अदर वाले यहाँ पे देख सकते हैं। तो जनरल की बात यहाँ पे होगी कि भाई, और अगर ओबीसी का अगर कंपैरिजन करें या एससी की कंपैरिजन करें तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है हिंदी की बात करें तो, ठीक है। और ओबीसी से 104 है इसमें, तो 105 है इसमें। उसी तरह ओबीसी का देख लीजिए 95 इंग्लिश में, फिजिक्स में 73, केमिस्ट्री में 95, मैथ्स में 88, बायोलॉजी में 102, हिस्ट्री में 91, ज्योग्राफी में 105, इकोनॉमिक्स में 86, कॉमर्स में 95, PGT computer and science में है 99, T H T G T P N H E का देख लीजिए 79, T S T A N E one hundred one hundred ten and T G T W E T का 105। बाकी कैटेगरी वाले देख सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। अब आइए यहाँ पर कट ऑफ की बात होगी किसका, ठीक है, TGT हिंदी की बात हो रही है। TGT हिंदी में जनरल कैटेगरी कितना गया था 74, TGT मैथ्स की बात करें तो सब कितना है 150 में, ठीक है, 85 मैथ्स में, साइंस में 83 150 में, सोशल स्टडी में 79, इंग्लिश में 78, संस्कृत में 71, PRT की बात करें यहाँ पे तो 95, ओबीसी वाले देख सकते हैं 73, TGT की बात करें मैथ में 84, साइंस में 82, सोशल स्टडी में 78, 77 इंग्लिश में, 70 संस्कृत में और PRT में 94, ठीक है। बाकी एससी एसटी वाले, OH वाले आप इसका स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया, ठीक ना। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं PGT या TGT के जो कट ऑफ है यहाँ पे दिया हुआ है। अब इसके बाद हम बात करेंगे PRT लाइब्रेरियन की बात करेंगे, PRT लाइब्रेरियन म्यूजिक की बात करेंगे, PRT म्यूजिक की बात करेंगे और लाइब्रेरियन की बात करेंगे, है ना। तो जनरल कैटेगरी का कितना गया था 97, OBC में बात करें 92, SC में 93, ST में 66, OH में 84, V V V H में 88, ठीक है। लाइब्रेरियन का कटऑफ कितना गया था भाई 105, 104 OBC में, SC में 98, ST में 89, OH में 95, HS में 71, 77। ये सब कितना में गया भाई वन।